यहाँ पे सब शांति शांति है, यहाँ पे सब शांति शांति है, यहाँ पे सब शांति शांति है, यहाँ पे सब शांति शांति है। ये शहर है अमन का, यहाँ की फिजा है निराली। व्हाट्स अप, क्या हाल चाल, कैसे हो आप लोग? क्या मुझे देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो? Can you please tell me, क्या मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं? प्लीज मुझे बताइए एक बार। हे गाइस, व्हाट्स अप, कैसे हो आप लोग? First of all, thank you so much for coming in this session and uh, you all guys are really amazing. पहले ये बताओ, तुम तो अमेजिंग हो ही, मैं अमेजिंग लग रहा हूँ कि नहीं लग रहा हूँ? <laughs> आज पैसे ले लिए नहीं नहीं। <laughs> Okay, so uh, thank you so much for coming guys, love you all and uh, yeah, miss you sir, miss you too. Amazing यार। चलो, सो फाइनली आज बताओ अपने सलून वाले भैया ने सही काम किया कि नहीं किया? <laughs> ये भी क्या पूछते रहते सर। या what's different today? So basically आज हम लोग किसके बारे में बात करने वाले हैं उसके बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोग बताओ आप कैसे हो। अच्छा, मैं थोड़ा लेट हो गया, दस मिनट होता है कभी, मैं ना सेशन शुरू होने से पहले I was so nervous, तो मैं उस नर्वसनेस को थोड़ा दूर करता हूँ। आप लोग कहोगे कि सर चार हज़ार सेशन करने के बाद भी आप नर्वस रहते हो, तो होता है, अंदर अंदर गुदगुदी होती है। जब आप Live Session आओगे ना तो आपकी भी फटेगी, आपको भी पता है। सो, आज हम लोग किसके बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि टॉपिक ही इतना इंटरेस्टिंग है। आज हम लोग बात करेंगे, देखो बहुत सारे लोग पबजी खेलते रहते हैं या फिर बहुत सारे ऑनलाइन गेम्स होते हैं, ठीक है, उनमें पड़े रहते हैं। सो, अगर आप लोग पबजी, काउंटर स्ट्राइक और इन सब चीज़ों में पड़े रहते हो और आपको लगता है कि भैया बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है, या फिर ऑनलाइन गेम खेलने से क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, और अगर आप ये जानना चाहते हो तो आज के सेशन से अच्छा सेशन कोई मिलने वाला नहीं है आपको। ये मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप लोग एक्चुअली जान पाओगे कि जो हम लोग ऑनलाइन गेम्स खेलते हैं, यानी आप लोग, मैं तो बहुत ही रेयरली खेलता हूँ, मैं कभी खेलता ही नहीं हूँ। सो, जो भी ऑनलाइन गेम्स आप लोग खेलते हो, है ना, उसके क्या फायदे और क्या नुकसान है। तो आप लोग सबसे पहले तो मुझे ये बताओ, आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जो कि ऑनलाइन गेमिंग के मतलब भयंकर एडिक्टेड है। ऑनलाइन गेमिंग जैसे जानते हो तुम लोग, पबजी बहुत ज्यादा फेमस है, काउंटर स्ट्राइक हो गया और बहुत सारे गेम्स आ गए आजकल, तो कोई मतलब अता पता ही नहीं है। I just want to ask कि आप में से कितने ऐसे बच्चे हैं जो कि बहुत ज्यादा एडिक्टेड है? Can you please tell me कितने ऐसे बच्चे हैं जो कि मतलब मैसिवली एडिक्टेड है ऑनलाइन गेम से? और वो गेम्स कुछ भी हो सकते हैं, ऑनलाइन गेम्स। बहुत सारे लोग ना लूडो भी खेलते हैं, बहुत सारे लोग ताश भी खेलते हैं, ताश मतलब कार्ड्स कार्ड्स वाले गेम्स भी खेलते हैं कंप्यूटर पे बैठ के। ऑनलाइन बहुत सारे लोग कार रेसिंग के गेम्स खेलते हैं, क्रिकेट के गेम्स खेलते हैं। खेलते हो भाई, बहुत लाख बहुत लोग खेलते हैं। कई लोग इलेवन you know वो टीम इलेवन के अंदर अपनी टीम बना के भी खेलते रहते हैं। तो वो थोड़े डिफरेंट डिफरेंट तरह के आजकल गेम्स आ गए हैं। तो कौन कौन ऐसे बच्चे हैं जो बहुत ज़्यादा एडिक्टेड हैं? और अगर आप एडिक्टेड हो तो सवाल ये है, ठीक है, सवाल ये है कि आप जो ऑनलाइन गेम्स खेलते हो उसके फायदे और नुकसान क्या है, तो आज उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैंने कल आप लोगों को बोला था कि मैं आप लोगों को ट्रुथ और डेयर दूंगा, तो हमेशा हम लोग ट्रुथ और डेयर खेलेंगे अपने सेशन में। तो बच्चा पार्टी, क्या आप लोग तैयार हो ट्रुथ और डेयर? क्या आप लोग रेडी हो? जल्दी से बताओ चैट सेक्शन में कौन कौन बच्चा एकदम तैयार है ट्रुथ एंड डेयर के लिए। Can you please tell me truth and dare. कल हम लोगों ने खेला था, कल हमने क्या सवाल पूछा था? हमने पूछा था कि आपका क्रश कौन सा है, आपकी बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड का नाम पूछा था, ठीक है। सो आज हम लोग ट्रूथ एंड डेयर खेलेंगे और जिसमें हिम्मत है वो लोग यहाँ पर ट्रूथ एंड डेयर के आंसर आप लोगों को देने हैं। तो चलो आज हम देखते हैं पहले तो कितने बच्चे यहाँ पर हैं हमारे साथ, कौन और ट्रूथ एंड डेयर खेलने के लिए रेडी है एकदम, ठीक है। सो चलिए आज हम लोग गेमिंग शेमिंग के बारे में बात करने वाले हैं। सो चलो तो आज हम लोग शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने लाइक नहीं किया तो सेशन को लाइक कर दो यार। मतलब ये काम तो वही करता है जिसका दिल बड़ा होता है। तुम्हारा दिल बड़ा है क्या? ट्राई करके देखो, क्या बड़ा है तुम्हारा दिल, बड़ा है कि नहीं बड़ा है? Just you know click over here, come on dude, click right now. अगर आप लोगों का दिल बड़ा है जस्ट क्लिक ओवर here, है ना, और आप लोगों का दिल बड़ा है, यस। चलो सो, आज हम लोग देखते हैं सबसे पहले ट्रूथ एंड डेयर खेलेंगे, लेकिन उससे पहले जरा हम चेक कर लेते हैं, पॉप आउट करते हैं चैट को और तुम्हारी चैट को तुम्हारे सामने रख देते हैं। सो, ये आज बच्चा पार्टी है जो कि आज हमारे साथ जुड़ी हुई है, इतने भयंकर, ठीक है। तो ये हमारे बच्चा पार्टी है। सो, सबसे पहले तो अपन ढूंढते हैं यहाँ पर चेहरा ऑफ वीक, मतलब आज चेहरा ऑफ संडे। तो कौन है आज सबसे खूबसूरत चेहरा, जरा हम लोग चेक करते हैं और उसके बाद ट्रूथ एंड डेयर खेलेंगे, ठीक है। सो, सबसे खूबसूरत चेहरा आज किसने अपनी फोटो बहुत ही अच्छी लगाई हुई है, तो मैंने स्क्रीन को रोक दिया है और अब हम देखेंगे सबसे खूबसूरत चेहरा। ये देखो कितना मधु शैलेश सासामाल, कितना क्यूटी पाई ये लड़का है, मतलब किसकी फोटो लगाई है we have no idea, but बच्चा सा लग रहा है। और ये कौन है? आकांक्षा, आकांक्षा राजपूत, क्या बात है, मतलब नंबर आ सकता है। रागिनी शर्मा, मम्मी की फोटो लगाई है, खुद की है। उसके बाद विनय, रोल नंबर 22 <laughs> अमेजिंग। तो विनय रोल नंबर 22 बड़ा एकदम बढ़िया लग रहा है। इशिका, रितिका, प्रकाश, ये है रिया सिंह। तो रिया सिंह की फोटो एकदम स्कूल की ड्रेस के अंदर लग रही है। अभिषेक ने तो अपना मुंह ही नहीं दिखाया, पता नहीं कहां पे जाके आया है। सेमी कंडक्टर, उसके बाद ये कौन है? मधु, अवनीश, ऋतिक, अंकित, और ये है अमृता दत्ता। उसके बाद कौन है? विशाल ठाकुर, और ये लो ये कौन है? सरस्वती तावारे सर, शारस, अच्छा श्रवानी, सॉरी मैं क्या पढ़ रहा हूं देखो, श्रवणी, श्रवणी तवारे, श्रवणी ये तुम्हारी फोटो है क्या? थोड़ी गूगल पिक टाइप की लग रही है किसी हीरोइन की। अमन व्यास की तो पक्का एकदम वो लगता है डिटेक्टिव व्योमकेश बख्शी। <laughs> नहीं, सौम्यदीप, सानू, मोहित और डॉक्टर प्रमोद ओझा, रिया सिंह, रिया सिंह और ये है ऋषिजा भारती, अमन व्यास और भी बहुत सारे हैं। तो आज पिक ऑफ द डे किसको दिया जाए आप लोग बताइए। ये कौन है हमारा? सौम्यदीप दास। आज की पिक ऑफ द डे जाती है सौम्यदीप दास को। आप लोग एग्री करते हो कि नहीं करते हो? लड़के ने एकदम बढ़िया सनशाइन में फोटो खिंचवाई है, एकदम चश्मा चश्मा लगा के। तो आज की पिक ऑफ द डे जाती है सौम्यदीप दास को, है ना। सो चलिए अब हम लोग यहां पर ट्रुथ एंड डेयर खेलने वाले हैं और उसके बाद आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। And thank you so much. आप लोग यहां पर चैट्स में पार्टिसिपेट करते रहिएगा। अदिति चौबे भी है यहां पर, है ना। तो चलो आज तो हमने दे दिया सौम्यदीप दास को। उसके बाद है देनिशा, देनिशा पटेल और बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं यार, दैट्स रियली अमेजिंग। चलो सो, आज का तुम्हारा ट्रुथ एंड डेयर में अगला सवाल है, यस और नो में आंसर करना है। तैयार हो तुम लोग? You have to answer in yes, either you have to write down yes और you have to write down no. Okay, तैयार हो तुम लोग? सो, चलो यस और नो में you have to answer truth and dare, मतलब आपको ट्रुथ बताना है, ठीक है। तो चलो, सो, तुम्हारा आज का सवाल है, किसने पब्लिकली सुसु किया है? <laughs> मतलब पब्लिक आ, क्या बोलते हैं उसको, पब्लिक जगह पे किसी ने सुसु किया है, ठीक है। पब्लिक जगह पे कंट्रोल नहीं हुआ सुसु, मतलब किसी ने मजे में भी किया है, किसी से कंट्रोल नहीं हुआ, सुसु पॉटी व्हाटएवर। तो पब्लिक प्लेस पे विदाउट एनी टॉयलेट, वो पब्लिक प्लेस खेत भी हो सकता है <laughs> ठीक है। So that public place is a field और खेत एज वेल, सड़क, कोना, ठीक है। तो आज का तुम्हारा ट्रुथ एंड डेयर का सवाल है, किसने पब्लिक प्लेस पे, मतलब अपने टॉयलेट को छोड़ के, ठीक है, और मतलब कोई भी टॉयलेट छोड़ के सार्वजनिक शौचालय किसने किया है? सार्वजनिक शौचालय <laughs> ठीक है, बताओ। तो ये लिखा हुआ है आज के, देखो ट्रुथ एंड डेयर में, ये सारे हैं यस और नो वाले <laughs> ठीक है। और ये भी लिखो तो तुमने यस किया तो तुमने मतलब किसी का अटपटा सार्वजनिक शौचालय था क्या? मतलब किसी ने अटपटा सार्वजनिक शौचालय किया है? मतलब कई लोग मैंने ऐसे देखे हैं मैंने कि वो अपनी वो नहीं स्लीपर बस होती है, उसमें बहुत तेज सुसु आ रहा है, तो ऊपर स्लीपर बस में सुसु आ रही बहुत तेज, तो खिड़की खोली और वहीं से सुसु कर दिया <laughs> ऐसे भी है। तो कौन कौन है यहाँ पर? ये देखो यस लिख रहे हैं, दैट्स रियली अमेजिंग, ठीक है। और ये देखो, मतलब देखो ये चीज बड़ी कॉमन है, मतलब कोई बड़ी बात नहीं है, नेचर कॉल होती है वो तो कभी भी आ सकती है, सही बात है <laughs> नहीं? तो सच बताओ, this is truth and dare. कौन कौन है यहां पर जिसने पब्लिकली सुसु किया है, सार्वजनिक शौचालय किया है? <laughs> अच्छा मैं अपना भी बताऊं, मैंने किया है ऑब्वियसली, नेचर कॉल होती है वो तो कोई भी कहीं भी कर सकता है। <laughs> अच्छा मुझसे पूछ रहे हो, यस <laughs> नहीं, I have also done that, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। इतने भी अमीर पैदा थोड़ी हुए थे <laughs> नहीं, सब सुसु तो कहीं भी कभी भी आ सकती है। And yes I have done that, है ना। <laughs> तो मैंने किया है, आप लोगों ने किया है कि नहीं किया वो मुझे पता नहीं। तो देखो इतने सारे बच्चों ने आंसर दिया और आज का ट्रूथ एंड डेयर आप लोगों ने खेला मेरे साथ। तो हमेशा ऐसे हम लोग ट्रूथ एंड डेयर खेलेंगे, ठीक है। सो ट्रूथ एंड डेयर, और कोई अगर अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता है, देखो किसी ने लिखा है यहाँ पर, जतिन लिख रहा है कि मैंने क्रिकेट के ग्राउंड में सुसु किया है। <laughs> अच्छा, even rich people also do that. हाँ, चिराग कहला कि चिराग कह रहा है अमीर लोग भी करते हैं। हाँ, तो सुसु आएगी तो अमीर और गरीब क्या <laughs> करना तो पड़ेगा ही, है ना। स्वच्छ भारत स्वच्छ पेट अभियान, अब वो दैट इज स्वच्छ पेट अभियान, ठीक है। कई बार क्या होता है ना, आ, देखो वो सिचुएशन सबसे खराब सिचुएशन होती है जब आपको ना पोटी आ रही होती है और आपके पास है ना टॉयलेट है ही नहीं, मतलब कुछ नहीं कर सकते आप। सो, मतलब कुछ कर नहीं सकते, <laughs> कराएगा तो ऊपर वाला, बट पोटी आ रही है। और you know कई बार आप लोगों ने बस में ट्रैवल किया होगा, जैसे रेलवे स्टेशन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, शौचालय होते हैं, ठीक है, लेकिन वहां पर भी बहुत बार प्रॉब्लम आ जाती है कि आपको पोटी आ रही है जोर से और आ, मतलब बैठा हुआ है कोई रेलवे <laughs> रेलवे में कोई बैठा हुआ है टॉयलेट के अंदर, लेकिन स्लीपर बस में तो ऐसा है ही नहीं। तो अब बोर से सुसु आ रहा है, पोटी आ रही है और स्लीपर बस में जा रहे हैं हम लोग, ठीक है, और बेचारे वो ड्राइवर को रोक भी नहीं सकते, कहीं रोक दो, और ऐसे जंगल होते कहाँ जाएंगे, है ना। बहुत बार ऐसा होता है। सो uh, हो तो हुआ होगा आप लोगों के साथ, हमारे साथ भी हुआ है <laughs> नहीं तो ठीक है, जिसके साथ भी हुआ है होता होता है। चलो, नहीं तो पैंट गीली हो जाएगी, गीली नहीं, पैंट गीली भी हो सकती है और पीली भी हो सकती है <laughs> ठीक है। सो अमेजिंग, आप लोगों ने ट्रूथ एंड डेयर खेला हमारे साथ, दैट्स रियली अमेजिंग। चलो, सो बहुत सारे इंसिडेंट्स इंसिडेंसेस होते हैं लाइफ में, ऐसी बात नहीं है। तो मैंने बहुत आ, ऐसे दोस्तों के साथ, आप लोग पता ही है यार, अब दोस्त दोस्त जब साथ में होते हैं तो बहुत बार खुद से भी और बहुत बार नेचर कॉल से भी बहुत कुछ हो जाता है। चलो, तो आज के ट्रूथ एंड डेयर में बहुत लोगों ने पार्टिसिपेट किया है, thank you so much, amazing यार। तो दैट्स रियली ब्रिलियंट। अगर आप लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देना। चलिए आगे शुरू करते हैं आज के सेशन को। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए, लाइक नहीं किया तो प्लीज आप लाइक जरूर कर देना सेशन को। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं फटाफट से, बहुत ही ब्रिलियंट सेशन है और मजा आ जाने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, अगर आप लोग एडिक्टेड हैं किसके, ऑनलाइन गेमिंग थे, गेमिंग के, तो उसके क्या फायदे और क्या नुकसान है, मतलब जो गेम खेलते हो उसके कुछ फायदे भी हैं क्या, तो उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेना। आज की ऑसम स्लाइड्स प्रिपेयर की हैं गौतम भारद्वाज ने, so thank you so much Gautam. So अब हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा आगे बढ़ने से पहले नीट के हमारे 2021 के क्रैश कोर्स के बारे में। देखो 2021 का जो क्रैश कोर्स है, बहुत सारे लोग हैं जो कि इसका बेनिफिट ले रहे हैं। अगर आप लोग नहीं ले रहे तो प्लीज आप लीजिए। 120 सेशन में पूरा नीट का सिलेबस करवाया जाएगा। सुबह से शाम तक पार्ट टाइम आपके आपके डाउट सोल्विंग सेशंस होंगे और टेन पार्ट टाइम और टेन फुल टाइम टेस्ट होंगे। अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स बताई जाती हैं, अलग से इसके सेशंस भी होते हैं और टू वे इंटरेक्शन आप टीचर से बात भी कर सकते हो। सो इन दैट केस मेरे प्यारे बच्चों, आपका पूरा का पूरा जो नीट का क्रैश कोर्स है मात्र आठ हजार रुपए है, रुपए में मिला मिलेगा आप लोगों को। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, फटाफट से जाओ, उसमें A A two zero two one this is the coupon code जो आपको लगाना है, ठीक है, और आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा। फटाफट से जाके ज्वाइन करो, मजा आ जाएगा आप लोगों को। आज के सेशंस की डिटेल ये है, अगर आपने कोई सेशन मिस किया है तो जरूर आप देख लेना। चलिए अब शुरू करते हैं, क्या फायदे और क्या नुकसान है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे प्रॉन्स ऑफ गेमिंग। या बहुत सारे ना ऑनलाइन गेमिंग के चाहने वाले भी हैं, सो उसको झुटलाया नहीं जा सकता। मतलब मजा भी आता है यार, मतलब ये सब चीजें कहां रियल लाइफ में करने को मिलेंगी, लेकिन अगर रियल लाइफ में करने को मिल रही है तो बहुत लोग इसको एंजॉय भी करते हैं, है ना। सो, अगर आप लोग एंजॉय करते हो, जैसे काउंटर स्ट्राइक हो गया और उसके भी हायर वर्जन आ गए हैं आजकल तो, है ना, बंदूक लेके, you know pistol लेके या फिर रिवॉल्वर लेके, व्हाटएवर, चलो और किस मतलब अपने टारगेट्स को, यानी कि अपने जो भी आपको दिया गया टारगेट उसको पूरा करो, अमेजिंग यार, मजा आता है। तो उसके कुछ फायदे भी हैं। मैं आपकी जानकारी के लिए दो चीजें कहना चाहता हूं स्टार्ट करने से पहले। पहला तो ये कि आपको मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं कि जो ऑनलाइन गेमिंग खेलते हैं ना, वो लाइफ में रिस्क रिस्क उठाने से डरते नहीं है और बहुत जल्दी डिसीजन लेते हैं। क्योंकि आप जब ऑनलाइन गेम खेलेंगे तो आपको पता लगेगा कि वहां पर क्विक डिसीजन लेना पड़ता है, नहीं तो आप मर जाओगे। ऐसे काउंटर स्ट्राइक और ये सब जो गेम होते हैं पबजी वबजी, उनमें यही होता है। अगर आप लोगों ने क्विक डिसीजन नहीं लिए, इधर जाना है कि उधर जाना है, किधर जाऊं, क्विक डिसीजन नहीं लिए, किसको मारूं कैसे मारूं, तो आप लोग है ना तुरंत क्या हो जाओगे, एलिमिनेट हो जाओगे। सो, ऐसे केस में आप लोग है ना, वो लोग जो ऑनलाइन गेमिंग खेलते हैं ना, बेसिकली उनको बहुत ज्यादा लाइफ में ना एक तो रिस्क लेने में डर नहीं लगता, और दूसरा वो वो जो जब भी कोई डिसीजन लेना होता है लाइफ में ना, तो वो बहुत ही क्विक डिसीजन लेते हैं। एक चीज तो मैं ये कहना चाहता हूं। दूसरी चीज ये ये अच्छी बात है, पर दूसरा एक बात याद रखो, हर चीज की अति खराब होती है। Excess of everything is really harmful. अगर आप बहुत ज्यादा खेलते हो तो वो आपके लिए दिक्कत वाली बात है ही। तो चलो आज हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं क्या फायदे और क्या नुकसान। तो मैंने आपको मैंने आपको कहा कि प्रोज एंड कॉन्स दोनों बताएंगे, फायदे और नुकसान दोनों बताएंगे। तो चलो सबसे पहले हम लोग फायदों की बात कर लेते हैं ना। So online lovers, online gaming lovers, just write down in chat section, yo फायदे बताओ सर फटाफट से। जस्ट राइट डाउन, जिसको जिसको बहुत मजा आता है, जिसको बहुत मजा आता है ऑनलाइन गेम खेलने में, just write down chat section की फटाफट से बताइए sir. Just write down, come on dude, कभी ना कभी तो खेला होगा गेम, है ना। तो चलो सबसे पहले विल टॉक अबाउट प्रोन्स, क्या फायदे हैं ऑनलाइन गेमिंग के, ऑनलाइन गेम खेलने के क्या फायदे हैं। तो लेट्स चेक अबाउट इट, क्या फायदे हैं। Number one, better visual response.
आपको मैं एक बात, मैंने अभी आपको कहा था, मतलब वो वो जो ये जो पबजी गेम या जो गेम्स होते हैं वो इतने क्विक रिस्पॉन्सेज वाले होते हैं कि आपको तुरंत पलक झपकते डिसीजन लेना होता है, है ना? और आप धीरे धीरे स्मार्ट बनते जाते हो। क्विक डिसीजन में आपको ये गेम्स बहुत ज्यादा मदद करते हैं। Due to quick response in games आपकी जो विजुअलाइजेशन है, ठीक है, वो भी बहुत अच्छे होती चली जाती है। आपने कभी गौर किया जो ऑनलाइन गेम खेलते हैं ना, उनको वो इतने एडिक्टेड हो जाते हैं कि वो ना ये भी भापने लग जाते हैं कि अब क्या होने वाला है, उसका भी क्या करते हैं, अनुमान लगाना शुरू कर देते हैं। जो ऑनलाइन गेम खेलते हैं उनको बहुत अच्छे से पता है कि वो लोग जब भी ऑनलाइन गेम खेल रहे होते हैं तो आगे क्या होने वाला है या मेरे साथ क्या हो सकता है, वो उसका अनुमान पहले से लगाना शुरू कर देते हैं और उसके हिसाब से वो डिसीजन लेते हैं। Visualization, that is really amazing part of this online gaming, और बहुत अच्छी बात है ये। और फ्यूचर में मतलब आपके लाइफ में भी आपको ये चीज बहुत काम आती है। अगर आप किसी किसी ऐसी चीज में फंस जाओ जिसमें आपको विजुअलाइज करना हो कि अब इसमें जो मैं फंसा हूं तो मुझे कहां पे प्रॉब्लम आ सकती है, सो उसकी विजुअलाइजेशन करने में ऑनलाइन गेमिंग आपको कहीं ना कहीं मदद करते हैं। That's not that's not actually you know lie, this is truth. समझ में आ रहा है? एंड अमेजिंग, आप लोगों को ऑनलाइन गेम्स खेलने चाहिए, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम. समझ में आ गया? ध्यान से समझना, मैं हर चीज के फायदे और नुकसान, फायदे बताऊंगा पहले फिर नुकसान बताऊंगा। बहुत सारे लोग इसका फायदा उठाते हैं, ठीक है। और आप अपनी विजुअलाइजेशन को स्ट्रॉन्ग कर सकते हो, अपने रिस्पॉन्सेज को स्ट्रॉन्ग कर सकते हो, एंड दैट्स रियली अमेजिंग. पहला फायदा तो ये है। अब हम चलते हैं दूसरे फायदे की तरफ, brain booster. Oh my God, मतलब देखो मैं आपको कहता हूं, जितने आप लोग you know outdoor games अच्छे होते हैं उतने ही आपके इंडोर गेम्स भी आपके ब्रेन को बूस्ट करते हैं। That's true. Increase your cognitive skills, आपकी बहुत सारी कॉग्निटिव स्किल्स होती हैं, उसको ये ऑनलाइन गेम इंप्रूव करते हैं, जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। यार कैरी मिनाटी का नाम सुना आपने? कैरी मिनाटी 12 साल की उम्र में, मेरे ख्याल से 12 साल का ही था तब से वो ये सब गेम खेल रहा, और गेम खेलते खेलते वो वहां पर क्या करता था, मिमिक्री करता था सनी देओल की, ठीक है। सो पहले उसने सनी मिनाटी नाम रखा था, शायद यही था, और अब आप देख लो कैरी मिनाटी कहां पे पहुंच गए है ना। आजकल तो मूवी शूवी में आने वाला है। सो यहां पर कॉग्निटिव जो आपकी स्किल्स होती हैं, जैसे कि आपकी मेमोरी, आपके माइंड मेमोरी, आपकी प्रोसेसिंग, अटेंशन, आपकी mobility, perception, logical and reasoning, ये सारी चीजें हैं जिसको कॉग्निटिव स्किल कहते हैं, ये इंप्रूव होती है ब्रेन के साथ साथ। मतलब जब आप गेम खेलते हो तो ब्रेन में ये सारी स्किल्स इंप्रूव होती हैं, दैट्स रियली गुड. आप लोगों की मेमोरी शार्प होती है, आप ज्यादा से ज्यादा विजुअलाइज करने की कोशिश करते हो, है ना, प्रोसेसिंग में भी आप लोग, आपके जो स्किल्स हैं डेवलप होती हैं, आपकी अटेंशन बढ़ती है, मोबिलिटी बढ़ती है, परसेप्शन एंड लॉजिकल रीजनिंग भी बढ़ती है। सारी चीजें इंक्रीज होती है जब आप ऑनलाइन गेमिंग खेलते हो। आपको स्मार्ट बनाता है बाय द वे, और खेलने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है। सो, दूसरी चीज हो गई ब्रेन बूस्टर, और तीसरी क्या है, increase life skills as well, help quick and better decision making. ये मैंने आपको पहले ही कहा था, अगर आप लोग यहां पर पबजी या फिर काउंटर स्ट्राइक या ऐसे गेम्स खेलते हो तो आपको ना क्विक डिसीजन वहां लेने होते हैं, और ऐसे ही आपको अपनी लाइफ में भी लेने होते हैं। इंत-, इतना इंतजार करने का समय नहीं है, इतने में तो समय निकल जाएगा। आज के टाइम पे सबसे ज्यादा किस चीज की वैल्यू है? टाइम की, पैसों की नहीं है, टाइम की वैल्यू है। किसी अमीर को पूछोगे समय ही नहीं है मेरे पास, मुझे समय की, मुझे खरीदना होता तो मैं समय खरीदता, मुझे 24 घंटे नहीं, मुझे 24 घंटे से ज्यादा चाहिए। और उस स्टेज पे मैं भी पहुंच चुका हूं और मुझे भी कभी-कभार फील होता है कि मेरे पास 24 घंटे ही क्यों है। समझ में आता है? पहले हमको 24 घंटे भी ज्यादा लगता है जब हम स्टूडेंट होते थे, आज मुझे 24 घंटे भी कम लगते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि शायद मेरे पास कुछ ज्यादा समय होता तो मैं शायद ज्यादा कुछ कर पाता। सो ट्राई टू अंडरस्टैंड, हर बार आपके परसेप्शन चेंज होने लगते हैं। सो फाइनली यहां पर है ना, इस चीज में भी आपको फायदा मिलता है। गेम में आप क्विक डिसीजन लेते हो, ठीक है, आपके पास समय ही नहीं है, तो ऐसा लाइफ में भी आपको बेटर डिसीजन लेने में और क्विक डिसीजन लेने में ये ऑनलाइन गेम मदद करते हैं। तो तीसरा सबसे बड़ा फायदा ये है। चौथे फायदे की तरफ चलते हैं, that is helps to overcome anxiety, boosting confidence in games, overcome anxiety as well. जो लोग ऑनलाइन गेम्स खेलते हैं और जब वो जीतते हैं, है ना, अलग अलग स्टेज पे किसी चीज से बाहर निकल के आप लोग जीतते हो, आपको बड़ा मजा आता है, मजा आता है, विनर की तरह फील करते हो। और बेसिकली जब जब आप जीतते हो कोई स्टेज को तो आपको बड़ा अच्छा लगता है और आप बहुत अच्छा फील करते हो, उससे आपकी एंजाइटी भी कम होती है। बट अटेंशन, यहां पर एक गड़बड़ है, अगर आप नहीं जीते तो मोराल डाउन भी हो जाता है, तो बहुत सारी चीजें। लेकिन अगर आप कोई स्टेज जीतते हो तो आपको उसका फायदा भी मिलता है, आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट मिलता है और बेसिकली आपकी एंजाइटी भी कम होती है। दैट्स आल्सो ट्रू, ठीक है। पांच, पेन किलर। अगर आप लोगों को कहीं दर्द हो रहा हो, बेसिकली आपको मान लो दांत में दर्द है या कहीं दर्द है, बहुत पेन हो रहा है और आप उसको भुलाना चाहते हो, पेन किलर नहीं है, आप गेम खेलो। आपका देखो सारा जो खेल है ना बेसिकली यही है, ये दिमाग, आपका दिमाग सोचेगा तो दर्द होगा, दिमाग नहीं सोचेगा तो दर्द नहीं होगा। तो इन दैट केस ये पेन किलर के जैसा होता है। अगर आपको मान लो बहुत ज्यादा टेंशन है या दर्द महसूस हो रहा है, सो इन दैट केस आप लोग गेम खेलो तो आपका ध्यान भटकेगा, दिमाग उसको सोच नहीं पाएगा, पेन को फील कर नहीं पाएगा, तो आपको पेन होगा नहीं। बायो वाले बच्चे अच्छे से जानते हैं जो न्यूरोलॉजिकल चीजें होती हैं जिसमें पेन एक्चुअली उस जगह से दिमाग तक पहुंचता है, वो फील करवाता है, तब आपको पेन होता है। लेकिन अगर आप माइंड को डाइवर्ट कर दो तो वो पेन कम होने लग जाएगा। सो इसीलिए कहते हैं ये एक तरह का इनडायरेक्ट पेन किलर है। आप खेलोगे डेफिनेटली Help in distraction from physical pain and physical stress. अगर आपको कोई फिजिकल पेन है या फिजिकल स्ट्रेस है तो ये आपको डिस्ट्रैक्ट करेगा आपके माइंड को, ठीक है, और आपको पेन कम फील होगा, डिस्ट्रैक्शन कम फील होगा, and that is also true, ठीक है, ये आप लोग भी जानते हो। तो ये पांच फायदे हैं टोटल ऑनलाइन गेम खेलने के। समझ में आ गया किस किस को ये पांच फायदे लगते कि हाँ ये सब फायदे तो होते हैं जब हम ऑनलाइन गेम खेलते हैं। Just write down in chat section किस किस को लगता है कि ऑनलाइन गेमिंग के ये पांच फायदे तो होते हैं। अब हम बात करेंगे नुकसान की, ठीक है, लेकिन उससे पहले जस्ट वांट टू नो, आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो गेम खेलते हैं और आपको पता है कि यार ये पांच में से बहुत सारे फायदे तो मुझे भी हुए हैं, है ना। सो अब हम बात किसकी करेंगे, नुकसान की। नुकसान क्या होते हैं? तो हर चीज की अति खराब करती है। अगर आप ये भी ज्यादा खेलते हो तो डेफिनेटली ऑनलाइन गेम्स भी अगर ज्यादा खेलते हो तो डेफिनेटली आप लोगों को वहां पे नुकसान भी है, ठीक है। सो नुकसान क्या है जरा उसके बारे में बात कर लेता हूं। What are the cons of what are the cons of online gaming? Online gaming के कॉन्स क्या है, प्रॉब्लम्स क्या है? नंबर वन, एडिक्शन। किसी भी चीज की अति खराब करती है और अगर आप लोगों को इसकी एडिक्शन हो चुकी है तो आप अपने फ्यूचर को भूल चुके हो और आपको ध्यान ही नहीं है आपको जिंदगी में क्या करना है, कहीं इसी में नहीं ना लगे रह जाओ। ठीक है, अगर ऑनलाइन गेमिंग खेलते खेलते अगर आप अपना करियर बना रहे हो दैट्स गुड, बट अगर आप सिर्फ टाइम ही खराब कर रहे हो सिर्फ गेम खेलते खेलते और आप अपने फ्यूचर के बारे में सोच ही नहीं रहे हो, that is really a bad thing for all of you. So इतना ज्यादा समय खराब नहीं करना। It makes you play even when you are tired. ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, आप थके हुए हो, ऑनलाइन गेमिंग की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। जैसे क्रिकेट है या फिर कुछ भी है, आप जब थक जाओगे तो चले जाओगे, यार मैं सो रहा हूं। लेकिन ऑनलाइन गेमिंग के साथ एक प्रॉब्लम है, पता है क्या? पूरी रात रात लोग लगे रहते हैं, उनको समय का पता ही नहीं लगता। मैंने ऐसे ऐसे पागल देखे हैं जो 24-24 घंटे ऑनलाइन गेम खेलते रहते हैं और उनको समय का पता नहीं लगता। तीन तीन रात के चार चार बज जाते हैं जब रात को वो शुरू करते हैं। और बहुत सारे लोगों को पता है कि ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ये एडिक्शन बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। एक लिमिट में करो दैट इज गुड, बट उससे ऊपर करते हो तो दैट इज रियली बैड. वो बहुत ही मतलब मैसिवली आपकी बॉडी को नुकसान करेगा, ठीक है। दूसरा, सोशल आइसोलेशन। जब आप गेम खेलना शुरू करते हो तो किसी से बात थोड़ी करते हो। अपने दोस्त गए भाड़ में, मम्मी गई भाड़ में, पप्पा गए भाड़ में, दीदी गई भाड़ में, जिज्जाजी गए भाड़ में, भैया जी गए भाड़ में, अंकल जी गए भाड़ में, आंटी जी गई भाड़ में, हमें किसी से मतलब ही नहीं है, हम अपने गेम खेलने में लगे रहते हैं, है ना। सोशल इंटरैक्शन वैनिश हो जाता है, हम लोग बात ही नहीं करना चाहते, और दैट्स ट्रू. समझ में आ गया? This addiction leads to social interaction, less social interaction. आप लोग किसी से बात नहीं करते हो, आप गेम खेलते रहते हो, बात ही नहीं करोगे तो आपके कोई दोस्त बनेंगे नहीं ऑब्वियसली।
है ना। सो, ऐसा जरूरी नहीं कि सिर्फ इसकी वजह से होता है, बहुत सारी वजह है जिसकी वजह से आपके दोस्त नहीं बनते। बट अगर आप ऐसा भी करते हो तो दोस्त नहीं बनेंगे आपके, आप किसी से बात ही नहीं करोगे तो काम कैसे चलेगा, डिस्टेंसेस आते रहेंगे। दूसरा प्रॉब्लम। तीसरी प्रॉब्लम है ओबेसिटी। कौन कौन ऐसे करके गेम खेलता है? उल्लू के पट्टे लेटे हुए हैं रिमोट लेके, बगल में कोल्ड ड्रिंक पड़ी है, इधर पड़ा हुआ है सैंडविच, इधर पड़े हुए हैं चिप्स एंड पॉपकॉर्न, ठीक है, लगे हुए हैं सोफे पे लेट के गेम खेलने। ये आदत बहुत सारे लोगों की होती है। जस्ट प्लीज टेल मी, ये आदत किस किस की है? आप में से किसने ऐसा करते किसी को देखा है? ऐसे मोटे मोटे लोग बस वो गद्दों में और सोफों पे पड़े रहते हैं, रिमोट लिया खच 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 लगे रहते हैं पागलों के जैसे, बगल में कोल्ड ड्रिंक खाने की चीजें पड़ी हैं, कोई होश नहीं है क्या चीज गिर रही है क्या चीज उठ रही है, यहीं पे पाद रहा है यहीं पे फूस रहा है, समझ में आती है, और कोई मतलब नहीं है। यहां से खाया इधर से गैस निकाली, खाया इधर से गैस निकाली, खाया इधर से गैस निकाली, समझ में आ रहा है, और कोई मतलब नहीं है दुनियादारी से। Less physical movement, that is the main problem of this. Obesity आपकी शुरू हो जाएगी, फैट आपका शुरू हो जाएगा, लुथड़े निकलने शुरू हो जाएंगे, बगल से लुथड़े निकलते हैं, समझ में आ गया। और आप अब ध्यान नहीं दोगे तो ओबेसिटी बढ़ती जाएगी और आपकी पढ़ाई में कभी मन नहीं लगेगा। और पता है ज्यादा गेम खेलने से पढ़ाई में मन नहीं लगता। आप पढ़ के देखना, आपको पढ़ने में बिल्कुल मन नहीं लगेगा। आप अगर आप बहुत ज्यादा ऑनलाइन गेमिंग खेलते हो, आप नोवेल वगैरह नहीं पढ़ सकते हो, चार लाइन पढ़ते आपको नींद आने लगती है। मैंने आप गारंटी देता हूं, अगर आप कैरी मिनाटी की भी बात करोगे तो कैरी मिनाटी अगर बहुत ज्यादा गेम्स खेलता है तो डेफिनेटली वो कभी बुक्स तो नहीं पढ़ता होगा, क्योंकि आपका मन ही नहीं करता, दिमाग कॉन्सेंट्रेट ही नहीं करता चीजों पे, बुक्स तो कहां से पढ़ोगे। सो, अगर ऐसा कुछ है तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और प्लीज आप इसकी टेक केयर तो जरूर करो, ठीक है, लिमिट में, इतना ज्यादा भी नहीं। पांचवी प्रॉब्लम क्या है? Excessive angerness. Oh my god, look at look at the GIF right now, क्या वीडियो चल रहा है। मतलब एक बंदा दूसरे से गेम हार गया और ऐसा करते बहुत बार वीडियोस आई हैं, उसने दूसरे वाले को कीबोर्ड दे के मारा, धत धमाधम, <laughs> नहीं हार गया, उल्लू के पट्टे ज्यादा। ऐसा तो क्रिकेट में भी होता है बाय द वे। तो आप एक बार देखो ये हो क्या रहा है, किस किस को नजर आ रहा है। बंदे ने लिया कीबोर्ड, ज्यादा दांत निकाल रहा है, तेरे दांत तोड़ दूं मैं आज। <laughs> नहीं, इतनी ज्यादा अग्रेशन, इतना ज्यादा एंगर, और ये बहुत लोगों में, मैं तो बहुत सारी वीडियोस देखी हैं ऐसी, एक बंदा तो हार गया तो अपना कंप्यूटर तोड़ दिया, अपने कंप्यूटर को ही दे दबा दब, सामने वाले के दांत तोड़ दिए। <laughs> एक बात है, गुस्सा बहुत आता है हारने के बाद, तो जो जीत रहा होता है अगर वो बगल में बैठा है तो उसकी टटियां निकाल देते हैं लोग, ये तो सच है। और अनकंट्रोल्ड बिहेवियर, ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, एक्सेसिव एंगर, ठीक है। जब आप गेमिंग खेलते हो, जब आप गेम खेलते हो तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, एंड दैट्स ट्रू। जब आप हार जाते हो, आप जब you know counter strike हो जाता है आपका, तो आप डेफिनेटली आपको गुस्सा आने लगता है, और वो एक बिहेवियर जो आपका निकल के आता है उसके बाद, and that is not at all good. Excessive anger is not at all good, and that is the con cons of excessive gaming. पांचवें पॉइंट पर चलते हैं, दैट्स इज स्ट्रेस.
बहुत ओवर यूज करने पर जब आप बहुत ज्यादा गेम खेलते हो और सपोज करो कि आप किसी गेम के पीछे पड़े हो और एक स्टेज आपसे पार ही नहीं हो रही है, हर बार आप लास्ट में अटक जाते हो, गुस्सा आने लगता है आपको, है ना। सो इन दैट केस आप में स्ट्रेस बढ़ने लगता है। ओवर यूज करने से आपका स्ट्रेस बढ़ता है, दिमाग पे बहुत ज्यादा बर्डन पड़ती है और फिर आपको नवरत्न तेल की याद आती है कि नवरत्न तेल होता तो मसाज करा लेता। ये ओवर स्ट्रेस बेसिकली ना आपको लीड्स टू मेनी डिजीज, आपकी बॉडी में बहुत सारी डिजीज का कारण है ये ओवर स्ट्रेस। और आपको जैसे हमने मिलवाया था ना, वो नताशा दिद्दी से मिलवाया था, what she was saying, she was saying जो स्ट्रेस है वो हम लोग सोचते हैं सिर्फ स्ट्रेस ही तो है, स्ट्रेस में आपकी बॉडी के अंदर बहुत सारी बीमारियां, अल्सर से लेके पेट में अल्सर से लेके कैंसर तक की पॉसिबिलिटीज बनती हैं। कई बार ऐसे लोगों को देखा है आपने जिंदगी में कि यार ऐसे बोलते हैं मैंने कभी सिगरेट नहीं पी, मैंने कभी ड्रिंक नहीं की, मैंने कोई गंदा काम नहीं किया, तो मुझे कैंसर कैसे हो सकता है, मुझे अल्सर कैसे हो सकता है, समझ में आता है? तो अब वो कैसे हुआ उनको? जो डॉक्टर बनने जा रहे हैं ना, उनको बहुत अच्छे से पता है कि जो स्ट्रेस है ना, स्ट्रेस, ये स्ट्रेस आपके बॉडी के अंदर एक एसिड रिलीज करता है, मतलब एक, एक तरह का लिक्विड रिलीज करता है। स्ट्रेस हो गया, एंजाइटी हो गई, टेंशन हो गई, जिसकी वजह से आपको बहुत ज्यादा हार्मफुल हार्मफुल डिजीज होने के चांसेस हैं। और ये सच है, ये सच है, सब बच्चों को पता है, सारे डॉक्टर्स जानते हैं, तो प्लीज थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसके बाद छठा, सबसे ज्यादा अगर कहीं आप लोगों को प्रॉब्लम आती है, अगर आप बहुत ज्यादा एडिक्शन रखते हो तो एकेडमिक इंपेयरमेंट, आप लोग एकेडमिकली आपका ग्राफ डाउन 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 और डाउन ही चले जाता है। आप लोग जब पढ़ाई पे ध्यान नहीं दोगे तो डेफिनेटली आप लोगों को यहां पर एकेडमिकली तो बहुत ज्यादा नुकसान होता है। Addiction leads to regression in academics as well. सबको पता है कि आप लोग बहुत ज्यादा गेम, अगर कोई रात को 10 बजे शुरू हुआ, सुबह 4 बजे तक गेम खेल रहा है, पहले तो वो 7 बजे स्कूल पहुंचेगा नहीं, पहुंचेगा तो सोता रहेगा, क्लास में तो क्या ही पढ़ेगा। मैंने खुद ने ऐसे बच्चे देखे हैं जो क्लास में सोते रहते हैं क्योंकि वो रात रात भर गेम खेलते रहते हैं। जब क्लास में सोते रहोगे तो तुम क्या समझ, तुम्हें समझ में आएगा, क्या फायदा होगा एग्जाम में, फिर तुम क्या ही लिख के आओगे। सो इन दैट केस ना आपके एकेडमिक you know academic आपके बहुत ज्यादा खराब होने लगते हैं जब आप ऑनलाइन गेम्स खेलना शुरू कर देते हो। And that is again you know really a bad thing for all of you in terms of future, अगर आप अपने फ्यूचर के बारे में सोच रहे हो तो, है ना। सो फाइनली ये इनके प्रोन्स थे, ये इनके कॉन्स थे। अब आप लोग मुझे बताओ कि आप में से कितने लोग मानते हैं कि हाँ कुछ फायदे हैं तो कुछ नुकसान भी है और हमें इन सब चीजों को लिमिट में करना चाहिए। Just write down in chat section. तो फाइनली मेरी तरफ से क्या है, मेरी तरफ से मैं आपसे कहूंगा कि भैया ऐसा है, any activity you do is good when it is in limit. अगर आप उसको लिमिट में करते हो तो अच्छी बात है, लिमिट से ज्यादा करते हो तो डेफिनेटली आप लोगों को नुकसान होगा ही। इस पूरी दुनिया में, इस पूरी दुनिया में दो चीज ऐसी हैं जिसकी अति खराब नहीं करती, इस पूरी दुनिया में दो चीज ऐसी है जिसकी अति खराब नहीं करती। पहला, ऊपर वाले का नाम, जितना लो उतना कम है। समझ में आ गया? ऊपर वाले का नाम जितना लोगे, भगवान का नाम जितना लोगे, अल्लाह का नाम जितना लोगे, वाहिगुरु का नाम जितना लोगे, यू नो जीसस का नाम जितना लोगे, उतना मतलब आपको कभी नुकसान तो नहीं होने वाला। ठीक है, पहली चीज तो। और दूसरा पढ़ाई, समझ में आ गया? पढ़ाओ जितना पढ़ सकते हो, ठीक है। जिंदगी में आए किस लिए? अपने माइंड को डेवलप करने के लिए, अपने माइंड को डेवलप करो। तो ये सब, ये दो चीजों का कभी नुकसान नहीं होता। बाकी सब चीजों में अगर आप कोई भी ओवर में एक्सेसिवली करते हो तो उसका नुकसान होता है। तो प्लीज आप ध्यान रखिए। फाइनली मेरी तरफ से प्रेडिक्शन यही है कि भाई आप गेम खेलते हो अच्छी बात है, लेकिन लिमिट में खेलो, दैट इज गुड। अगर लिमिट से ज्यादा कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको हार्मफुल है, वो नुकसान जरूर होगा। अनलेस अनटिल आप लोग उसी को अपना करियर बनाने की सोच रहे हो तो बात अलग है, लेकिन फिर भी इतना एक्सेस में तो ठीक नहीं है। ठीक है, जैसे कैरी मिनाटी है, उसने तो इसको अपना फ्यूचर ही बना लिया था, बाद में खैर वो अब शहनशाह बन चुके हैं, तो अब तो क्या ही बचा है। सो फाइनली ये थे हमारी तरफ से प्रोन्स एंड कॉन्स। जाते जाते मैं आप लोगों को कहूंगा कि अगर आप लोगों ने नीट का क्रैश कोर्स ज्वाइन नहीं किया है तो कहीं ना कहीं आप गलती कर रहे हो। अगर ऑनलाइन इतना समय बिताते हो तो दो घंटे कम बिता के आप नीट के क्रैश कोर्स में पढ़ाई भी कर सकते हो। एक सौ बीस सेशन में पूरा नीट का सिलेबस आपका खत्म करवाया जाएगा। सुबह आठ बजे से लेकर रात को ग्यारह बजे तक अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप डायरेक्टली हमारे असिस्टेंट टीचर्स जो होते हैं, जो कि आपके डाउट सोल्व करते हैं, उनसे पूछ सकते हो। Full time part time test होंगे दस के दस, दस फुल टाइम दस पार्ट टाइम, ठीक है, पार्ट सिलेबस के टेस्ट होंगे जिसमें आप चेक कर सकते हो आपको कितना आता है कितना नहीं आता। टिप्स एंड ट्रिक्स बताई जाएंगी और नीट को क्रैक करने के लिए अमेजिंग सेशंस होते हैं कि किस तरह से शॉर्ट ट्रिक्स अप्लाई करते हैं। इसके अलावा टू वे इंटरेक्शन आप टीचर से बात भी कर सकते हो। तो ये सारे फायदे हैं। इसमें आपको क्या करना है, सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, आठ हजार रुपए का पूरा क्रैश कोर्स है, अप्लाई करो A A two zero two one, this is the coupon code, ये आपको अप्लाई करना है। एवरी मंडे शुरू होता है, तो अब मंडे आ रहा है, कल, कल से शुरू हो रहा है। A A two zero two one is the coupon code जिसको आप यूज करके एनरोल कर सकते हो। यू हैव दी चांस, ठीक है। तो प्लीज आप लोग जाइए। एंड फाइनली मेरे प्यारे बच्चों, हमारे ऐप को डाउनलोड करना मत भूलना, अमेजिंग ऐप है, प्लीज डाउनलोड दिस। एंड ये हमारे नीट के रिजल्ट्स हैं, बहुत ही ऑसम बच्चे हैं, अगर आप चाहते हो इनमें आपकी फोटो आए, just go to description box and NEET का क्रैश कोर्स जरूर ज्वाइन करो, बहुत फायदा होगा, बहुत फायदा। एंड फाइनली टेलीग्राम ग्रुप है हमारा, उसको ज्वाइन करो, ठीक है। और, uh, वेदांतु नीट ऑफिशियल, इसमें सारे पीडीएफ वगैरह इसी में मिलते हैं। एंड फाइनली गाइस, अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। थैंक यू सो मच मेरे प्यारे बच्चों फॉर दिस ऑसम सेशन। आज आने वाली है गीत, साढ़े दस बजे रात को हम लोग मिलेंगे और वो हमसे कनेक्ट होंगी सीधे अमेरिका से, सीधे यूएस से हमारे साथ कनेक्ट होंगी। यूएस में जब यहां रात के साढ़े दस हो रहे होते हैं तो वहां दिन के साढ़े नौ बज रहे होते हैं, नौ साढ़े नौ। तो अगर आप गीत से मिलना चाहते हैं, and she is amazing personality, आपको बहुत मजा आएगा। रात को साढ़े दस बजे मेरे साथ होंगी वो। मिलते हैं उस सेशन में। Till then thank you so much, love you all. This is Arvind Arora signing off now. Take care, bye guys.